सबसे पहला नेगेटिव जो है ना मैं दूं मारुति की गाड़ी का, तो कोई भी गाड़ी हो इनकी, स्विफ्ट ले लो या कोई ले लो, इनका जो स्टीयरिंग है ना, लेफ्ट में मोड़ू ना ये ऐसे ही रहेगा, राइट में मोड़ू ये ऐसे ही रहेगा, गाड़ी ऐसे ही डांस करती रहेगी, ठीक है। और सस्पेंशन सेटअप की बात करूँ ना, ये गड्ढे देख लो, कोई आवाज़ नहीं, स्मूथ है गाड़ी, ठीक है, हल्का हल्का पंजा दो, ठीक। नमस्कार जी, मैं Shubham Sangwan, स्वागत है आप सबका मेरे चैनल पर। अभी जिस गाड़ी के अंदर हूँ ना, आपने बाहर से इस गाड़ी को देख लिया था, कुछ दिन पहले मैंने इसका ओनरशिप एक्सपीरियंस शेयर करा था। मारुति का लोगो है, आप जान गए होंगे, ये गाड़ी है बिल्कुल नई वाली maruti suzuki brezza, ठीक है। ग्रैंड विटारा नहीं है, brezza है। पहले जो वही बात है, पहले ग्रैंड वो विटारा brezza आती थी, अब जो है दो दो गाड़ी इनने अलग कर दी, ग्रैंड विटारा अलग हो गई है, brezza अलग हो चुकी है। गाड़ी का ये जो वीडियो है बेसिकली मैं अपना ड्राइविंग एक्सपीरियंस शेयर करूंगा कि बीइंग एन एक्सयूवी ओनर ये गाड़ी मेरे को क्या कुछ फील दे रही है, क्योंकि मारुति का पर्सनली मैं फ़ैन नहीं हूँ, पर क्या कुछ है इस गाड़ी के अंदर जो ओनर जो है इस गाड़ी को चूज़ करा टाटा और महिंद्रा के भी ऊपर, ठीक है। स्टार्ट कर दिया है तो पंद्रह सौ सीसी का इसका पेट्रोल का इंजन आ जाता है, एक सौ पाँच बी एच पी अपना जो निकालता है। और मारुति की ए टू जेड, ठीक है, जितनी भी गाड़ी जिनमें पंद्रह सौ सीसी का इंजन आता है, मतलब brezza होगी, हाई राइड वो होगी अपना कौन सी है वो, ग्रैंड विटारा, brezza होगी, ग्रैंड विटारा होगी, और अपनी जैसे सियाज में आता है पंद्रह सौ सियाज, ठीक है, ये तीन गाड़ी होगी, इनमें सेम इंजन आता है। और बारह सौ वाला जो इनका इंजन आता है वो भी गाड़ियों में सेम आता है, ठीक है। तो क्या कुछ इस गाड़ी की जो इसके इंजन की तासीर है वो चीज़ पता करने के लिए मैं इस गाड़ी के अंदर आ चुका है। और बैठते जैसे मैंने अपनी हाइट के हिसाब से सीट एडजस्ट कर रखी है, क्या एकदम शांत कैसे होगी। अच्छा, बैटरी वाला भी सिस्टम है ऐसा, मतलब स्मार्ट हाइब्रिड, ठीक है। तो थोड़ी देर खड़े रहो तो वही बात है, स्मार्ट हाइब्रिड वाला इसका सिस्टम है। टोटली हाइब्रिड वाली ये नहीं आती, वो सिर्फ जो है अपना ग्रैंड विटारा के अंदर आ जाती है।
स्मार्ट हाइब्रिड सिर्फ करेगी, थोड़ा सा चलाओगे, बंद करोगे, ऑटो कट हो जाएगी, अपने आप बंद हो जाएगी, आपको पता भी नहीं लगेगा कब गाड़ी बंद होगी कब स्टार्ट होगी।
वाह,
ये सिर्फ रेड लाइट पे।
हाँ, जैसे ये एकदम से शांत सी हो गई अब भाई, ठीक है।
हाँ।
तो पहला अगर इसका गियर इंगेज करूँ, पहले सिर्फ क्लच की बात करूँ, पेट्रोल का क्लच है तो बहुत हल्का है। शहर में जो है ना ये क्लच आपको तंग नहीं करेगा, हालांकि गियर की शिफ्टिंग जो है थोड़ी सी मेरे को हार्श लगी, बट ठीक है। पहला गियर मारा, क्लच क्लच में उठाया, Fast and passenger seat belt, भाई इतना इतना ध्यान क्यों रख रहे हो तुम सेफ्टी के ऊपर? बिल्ड क्वालिटी तो तुम ऐसी दे रहे हो। तो किलोमीटर मैंने आपको बता रखे हैं, करीब करीब चार हज़ार किलोमीटर ये गाड़ी चल चुकी है। पहले गियर में मैंने लगा रखी है, अब लगा लेता हूँ दूसरे गियर में। एक्सेलरेटर मैंने अभी तक नहीं दिया है, धीरे धीरे, और वाइब्रेशन आ रही है भाई गाड़ी में, ठीक है, बट पेट्रोल है तो कोई दिक्कत नहीं है। सबसे पहला नेगेटिव जो है ना मैं दूँ मारुति की गाड़ी का, तो कोई भी गाड़ी हो इनकी, स्विफ्ट ले लो या कोई ले लो, इनका जो स्टेयरिंग है ना, लेफ्ट में मोड़ू ना ये ऐसे ही रहेगा, राइट में मोड़ू ये ऐसे ही रहेगा, गाड़ी ऐसे ही डांस करती रहेगी। तो लो स्पीड्स पे जो है ना ये चीज़ आपको थोड़ी यूँ लगेगी कि अगर ऐसे कर दिया तो स्टेयरिंग बीच में क्यों नहीं आ रहा। स्टेयरिंग के रिस्पॉन्स की अगर बात करूँ तो Hyundai, Kia, इनके जो स्टेयरिंग है ना ये थोड़े और बेटर क्वालिटी के आते हैं। और ये जो शीशे है ना, बचपन से जब से brezza लॉन्च हुई थी ना, विटारा brezza जो थी, सेम ये शीशे आते थे। स्विफ्ट में भी सेम शेप के शीशे आते थे, और इसमें भी मतलब थोड़ी तो चीज़ें चेंज करो। बाकी चौथे गियर में लगा चुका हूँ, और कब लगाया पता नहीं चला, किसी पैसेंजर को भी पता नहीं चला, इतनी स्मूथ शिफ्टिंग इस गाड़ी के अंदर आ जाती है आराम से। अब बात करता हूँ इसके सस्पेंशन सेटअप की, ठीक है। कोई नॉइज़ नहीं सस्पेंशन की, कोई रैटलिंग नॉइज़ नहीं है गाड़ी के अंदर। नई गाड़ी है इसलिए बाद में कुछ नॉइज़ आती है तो बाद की बात है, पर अब देखना, ठीक है। इस गाड़ी में ना छठा गियर मिसिंग है, और क्यों मिसिंग है मैं बता देता हूँ आराम से ब्रो, ठीक है। आर पी एम की बात करूँ, मैं लगा देता हूँ इसको दो हज़ार पे, ठीक है। सत्तर की स्पीड पे होती है दो हज़ार आर पी एम पे। कैसे गाड़ी माइलेज दे देगी, क्योंकि अगर अस्सी से ऊपर आप इस गाड़ी को लेके जाओ फिर इसकी माइलेज कम होनी शुरू हो जाती है, अगर अस्सी नब्बे से ऊपर आप इस गाड़ी को लेके जाओ, ठीक है। स्टेयरिंग मैंने छोड़ रखा है, गाड़ी एकदम सीधी हो रखी है। स्टेयरिंग लेफ्ट में दूंगा, मतलब राइट में दूंगा तो गाड़ी राइट में चलती रहेगी। स्टेयरिंग का रिस्पॉन्स जो है मारुति का यार मेरे को बिल्कुल पसंद नहीं है, पर ब्रेक, ठीक है। अब आ जाता हूँ भाई इस गाड़ी के अंदर मेरे को क्या बढ़िया लगा। एक तो ऊंची गाड़ी है, ग्राउंड क्लियरेंस का कोई इशू नहीं लगता, ठीक है। और सस्पेंशन सेटअप की बात करूँ ना, ये गड्ढे देख लो, कोई आवाज़ नहीं है, स्मूथ है गाड़ी, ठीक है। हल्का हल्का पंजा दो, ठीक, नाइस। अब एन ए है, पेट्रोल एन ए है, तो इसके अंदर जो है आपको पिकअप फील नहीं होगा। अगर टर्बो पेट्रोल होता तो उसके अंदर थोड़ी बहुत, जैसे डीजल की दो हज़ार के बाद डीजल का पंच आता है ना, वैसे ही टर्बो पेट्रोल के अंदर आता है। एन ए है, ठीक है, देखो ये गाड़ियाँ जो है ना, जैसे ये पर्टिकुलर इंजन जो है परफॉर्मेंस ओरिएंटेड नहीं आते, और जैसे डेली अप डाउन हमारे रवि भैया का नोएडा का है, ठीक है, गाड़ी भगाने का मौका भी नहीं मिलता, तो जिस हिसाब के लिए गाड़ी बनी है ना उस हिसाब से अगर इस गाड़ी को यूज़ करो तो गाड़ी आपको कोई कमी पेशी नहीं देगी। और इसका सिटिंग पोस्चर अगर बताऊँ ना, सीट कंफर्टेबल है, कोई दिक्कत नहीं, सीट आपको कुशनिंग ठीक दे देती है, सीट का साइज़ बढ़िया है। बेस्ट पार्ट इस गाड़ी का मेरे को ये लगा, इसका जो है ना बोनट मेरे को विजिबल है, और कोना कोना इस गाड़ी के बोनट का मेरे को विजिबल है, ठीक है। इसका सीट मैंने अभी हाइट के हिसाब से एडजस्ट करी नहीं है, हाइट का एडजस्ट आता है इसमें सीट में, तो भाई वो भी अगर मैं थोड़ा और ऊंचा कर दूँ तो गाड़ी मतलब व्यू तो जो है मेरे को तगड़ा देने वाली है, जानता हूँ।
हम्म
मुझे दिख रहा है पीछे से पूरा बोनट, पूरा बोनट दिख रहा है।
अच्छा हाँ, तो बस ये है कि इस गाड़ी में बैठ जाते हो ना तो तेरह साढ़े तेरह बारह साढ़े बारह लाख रुपए में ये गाड़ी आपको थोड़ा बहुत एस यू वी का फील दे देती है। मैंने पांचवा गियर मार रखा है, ठीक है, छठे गियर की इतनी वो नीड लग रही है ना मेरे को, क्योंकि ये जो इंजन है ना ये होता है डेढ़ हज़ार आर पी एम से नीचे नीचे शांत, ठीक है, दो हज़ार पे भी आवाज़ थोड़ा बहुत इंजन करने लग जाता है, और दो हज़ार पे यार कुल ही सत्तर की स्पीड ही पकड़ पाता है। छठा गियर जो है ना इस गाड़ी में मिसिंग है, तो एक लौती कमी मेरे को इस गाड़ी में ये लगी ट्रांसमिशन, ठीक है। छह गियर का होता तो बहुत फ़ायदा हो जाता है। इंटीरियर के अगर क्वालिटी की बात करूँ ना, सारा कुछ प्लास्टिक में है, ठीक है, हालांकि रैटलिंग की कोई नॉइज़ आ नहीं रही, पर मारुति की क्वालिटी मारुति की क्वालिटी भाई, इसकी मेरे को तारीफ़ करने की ज़रूरत नहीं है। <laughs> भाई इसमें जो है एंड्रॉयड ऑटो आ रखा है, ठीक है, आपने एंड्रॉयड वाला कनेक्ट कर रखा, वो एप्पल कार प्ले कनेक्ट कर रखा होगा, वायरलेस है।
वायरलेस है,
म्यूजिक सिस्टम का क्या कुछ रिस्पॉन्स है, कैसा लगता है इसका?
ठीक है, एवरेज है। मैं इतना धूम धड़ाका सुनने वाला हूँ नहीं, मेरे को इतना पसंद है नहीं, बट हाँ मेरे टाइप का ठीक है।
अच्छा ठीक है, मतलब कंप्लेंट नहीं है कुछ इसके म्यूजिक सिस्टम से।
हम्म
और ये देखो गियर प्यार से लगाओ, आराम से लगाओ तो लग जाता है, गियर के साथ ज्यादती करो तो भाई ठीक है। इंजन जो है आपको बिल्कुल एकदम से इंस्टेंट पुश देने नहीं वाला। इसका चौथा लगा दूं मैं, पूरे पंजे के ऊपर बैठा हुआ हूँ, आराम आराम से उठेगी यार, मर मर के सौ पहुंच पा रही है। क्लच इसका बहुत बेहतरीन है, ठीक है, क्लच में मेरे को कोई वो दिक्कत नहीं लगी, क्योंकि अगर शहर के अंदर आप इस गाड़ी को चला रहे हो और लॉन्ग रूट पे भी अगर चला रहे हो, इसमें बस छठे गियर की मिसिंग है, छठे गियर की कमी लगती है, बहुत खतरनाक। पर आ जाऊँ भाई, ये मतलब सस्पेंशन जो सेटअप है ना इस गाड़ी का, मेरे को लगा बहुत प्यारा ना, सस्पेंशन की कोई आवाज़। दूसरा गियर अस्सी, भाई बहुत मतलब, पर यूं है देखो स्पीड में गाड़ी है, अभी एक सौ बीस पे पहुंचा दी थी मैंने, गाड़ी अंदर से फील नहीं होती कि इतनी तेज चल रही है। ये चीज़ मेरे को थोड़ी ठीक लगी। पांचवें गियर पे हूँ, चार हज़ार आर पी एम पे हूँ मैं, ठीक है, तब जाके ये गाड़ी एक सौ बीस की स्पीड पकड़ पाती है। एक सौ बीस पे तो भाई बिल्कुल ही तेल पी जाती होगी।
बिल्कुल एवरेज बहुत डाउन मारता है उस टाइम पे, तो वॉक लगा दो।
अब जैसे मैं एक बार स्पीड पकड़ता हूँ, फिर इसका मैं ब्रेकिंग करूँगा सौ की स्पीड पे, और ब्रेकिंग अगर इसकी करूँ तो
नाइस।
ओके, कमी नहीं थी ब्रेकिंग में। मतलब गाड़ी जो मारुति की गाड़ियाँ करती है ना, ब्रेक मारने के बाद डांस करती है इधर उधर, वो चीज़ नहीं करी इस गाड़ी ने। इस चीज़ के लिए थोड़ा मेरे को अच्छा लगा। पर ये है भाई, रेस वेस मत लगाना इस गाड़ी के साथ, मतलब race in the sense performance oriented ये गाड़ी नहीं है, आपको एक पेस पकड़ के चलना पड़ेगा। ये यूं नहीं है कि आपने एक बार गियर डाउन करा, पंजा दिया और गाड़ी बहुत ज़्यादा भाग गई। ये एन ए की तो यार कमी होती है। अब देखो मैंने दो हज़ार आर पी एम पे एकदम, अगर एक हज़ार मतलब दूसरे गियर पे है एक हज़ार आर पी एम पे, और पूरा पंजा दूं इसका, आराम से उठेगी बड़े प्यार से। तो अगर मैं इसके ड्राइविंग को बताऊं कि कैसी लगी मेरे को, इसके पहले नेगेटिव बता देता हूँ। स्टेयरिंग, और सिर्फ इस पर्टिकुलर गाड़ी की बात नहीं है, मारुति के सारे स्टेयरिंग ऐसे हैं। देखना, लेफ्ट में कर दिया लेफ्ट में जाएगी, राइट में कर दिया राइट में जाएगी। ये गाड़ी सेंट्रली अलाइन अगर करोगे तो सेंटर में रहेगी। स्टेयरिंग का रिस्पॉन्स पर एक चीज़ बताऊं, स्टेयरिंग की स्पीड पे कर रखी है गाड़ी की स्टेयरिंग ने ना हैवीनेस पकड़ रखी है। स्टेबिलिटी ओके, बहुत बढ़िया नहीं है, बहुत झुला भी नहीं रही, ठीक है। सस्पेंशन सेटअप मारुति का मेरे को एक तो शुरू से पसंद है, इनके सस्पेंशन चाहे आप आल्टो के भी ले लो, ठीक है, इनके सस्पेंशनों से कभी आवाज़ नहीं आती और स्मूथनेस इनके सस्पेंशन में हमेशा मिलती है। ना ही इनके कुछ ज़्यादा मेरे को प्लास्टिक के क्वालिटी में तो खैर दिक्कत होती है इनके, पर फिट एंड फिनिश यानी कि आवाज़ आवाज़ जो है इसके प्लास्टिक बहुत कम करते हैं हमेशा। अब देखो पहला गियर है, एकदम से उठाऊंगा एक हज़ार आर पी एम, और स्पीड की बात करूँ तो दस। पहले गियर में जो कुछ पिकअप आपने ले लिया वो ठीक है,
ठीक है, पिकअप है।
ठीक है, मतलब इंडिविजुअली अगर देखो ना, किसी गाड़ी से कंपेयर ना करो तो पर्टिकुलरली इस गाड़ी की बात करूँ ना, ठीक है पिकअप यार।
Nice pickup,
और जबकि नॉर्मली इन गियर उठा रहा हूँ मैं, अगर इसका ट्रैक्शन व्रैक्शन ऑफ करूँ, इसका लॉन्च लूँ, कुछ करूँ, तो फिर वो पिकअप फिर अलग आ जाएगा। वो पिकअप देखने के लिए आपको अलग वीडियो देखनी पड़ेगी, उसमें जो है इसका मैं बेसिकली, अब देखो लो आ गई भाई, लो फ्यूल की रिजर्व की बत्ती आ गई तुम्हारी। पूरी टंकी कितने लीटर की है इसकी?
इसकी है फोर्टी फाइव की है शायद।
तो पैंतालीस सौ रुपये, चवालीस सौ में मतलब फुल होती होगी।
हाँ बयालीस
और कितने किलोमीटर चलती है उसमें?
उसमें चल जाती है साढ़े छः सौ सात सौ।
साढ़े छः सौ सात सौ शहर के अंदर।
हम्म लोकल नोएडा दिल्ली, अपना नोएडा गुड़गांव।
नोएडा जिसमें जाम होता है बहुत कैड़ा,
जाम भाई साहब, शाम को फिफ्टी किलोमीटर्स कवर करने में मेरे को लग जाते हैं दो घंटे ढाई घंटे।
बहुत आराम से लगता है भाई वो तो, जब जाम मॉडरेट हो, मूविंग जाम हो।
हम्म मूविंग जाम हो। नहीं सुबह मेरे को सवा घंटे ही लगते हैं बस।
हाँ सुबह तो खैर इतने का ही रास्ता होता है।
हम्म
नोएडा बिल्कुल खाली रास्ते में जाओ तो एक घंटे का रास्ता है मुश्किल से, उसमें भी मतलब पूरी टंकी में पैंतालीस तो एवरेज मतलब उस जाम में आपको दे देती है पंद्रह पंद्रह के आसपास की, रफ अगर एस्टिमेट लेके चलूँ तो ठीक है।
हम्म हम्म हम्म
एक जो है भाई इसका ट्रैक्शन ऑफ करके लॉन्च लेके देखता हूँ, क्योंकि मैनुअल गाड़ियों का लॉन्च लेने में ना बड़े मजा आते हैं। ये रोक ली, ऑटो स्टार्ट स्टॉप, अच्छा जी ऑफ करो इसको, ट्रैक्शन दबा के रखना पड़ेगा,
ये ऑटो ऑफ कर रहे हो तुम?
ट्रैक्शन ऑफ, अरे ऑटो अपने आप बंद हो गई थी ना, वो तो जानबूझ के ऑफ करा है।
ना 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 ना, ऑटो स्टार्ट स्टॉप का बटन है।
अरे वो तो कर चुका मैं, ट्रैक्शन भी ऑफ कर दिया ना, कर चुका भाई।
हाँ अब है।
ठीक है भाई,
nice.
nice pickup no doubt. दूसरा गियर अस्सी सही है। अच्छा रेस छोड़ो तो ये बैटरी का लोगो सा आ जाता है रीजनरेशन वाला, दिखाने दिखाने का है ये, बस सजावट के लिए है, बहुत ज्यादा माइलेज में फर्क नहीं लाती ये चीज। अच्छा पिछली brezza आपने जो ली थी भाई वो भी पेट्रोल ली थी, ठीक है, सेम इंजन था, सेम सारी स्पेसिफिकेशन थी,
हम्म हाँ पेट्रोल सेम थी, बस वो माइल्ड हाइब्रिड नहीं थी।
इसलिए वो माइलेज कितनी देती थी? माइल्ड हाइब्रिड और हाइब्रिड का मेरे को बेसिकली आप फर्क बता सकते हो दोनों गाड़ी में कितना रहा था
उसने मुझे मेरे को कभी तेरह से ऊपर एवरेज ही नहीं दी।
हाईवे पे भी?
हाईवे पे चौदह की दे दी होगी बस।
हद मार गए तो हाईवे पे कह सक,
लेकिन हाईवे पे है ना, मैंने उसको ये नहीं है कि इसकी तरह टेस्ट नहीं किया कि एट्टी नाइन्टी पे ही चलाऊं उसको।
अच्छा वो पूरी खींच के रखी थी, पुरानी गाड़ी थी ना।
हाँ वो खींच के रखी थी मैंने। हाँ उसको पूरा खींच के रखता है।
तो हाइब्रिड और मतलब स्मार्ट स्मार्ट हाइब्रिड जो है, माइल्ड हाइब्रिड वाला सिस्टम आता है वो, और प्योर पेट्रोल में मैं कह सकता हूँ दो से तीन किलोमीटर प्रति लीटर के एवरेज का फर्क आता है।
हाँ इतना है।
कैसे भी चलाओ आप, चाहे सिटी की बात करो चाहे हाईवे की बात करो, इतना फर्क तो दोनों गाड़ियों में आता है।
सो, ज़्यादा इफेक्ट जो आएगा ना वो आपको जो सिटी ट्रैफिक होगा ना उसमें ज़्यादा इफेक्ट दिखाएगा, क्योंकि जब आप देखोगे ना इसकी स्क्रीन भी दिखा देगी कि सिटी में जब आप पिकअप लेते हो गाड़ी का, रोकते हो, तो थोड़ी सी पावर बैटरी से जाती है इसमें इंजन की तरफ, तो थोड़ा सा लोड कम हो जाता है, जिससे थोड़ी सी एवरेज में इफेक्ट आता है।
हम्म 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 बिल्कुल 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 बिल्कुल।
ये नहीं है कि बिल्कुल ही प्योर बैटरी से चलेगी, वो सिस्टम नहीं।
वो तो फिर प्योर बैटरी वाली तो
हाँ, अगर ऑटो स्टार्ट स्टॉप ऑन है इसका, रेड लाइट पे बंद कर, अपने आप बंद हो जाएगी जैसे ही आप खड़ी करोगे तो बंद हो जाएगी। तो आपके इंस्ट्रूमेंट, आपकी हेडलाइट, आपका एसी, हल्का एसी ऑन रखेगी कि सफोकेशन ना होगी गाड़ी में, कि एसी की ये नहीं होगी कि एसी चला के गाड़ी स्टार्ट करो, तो वो सब चीज़ें बैटरी से ऑपरेट होती है।
वेरी स्मार्ट टेक्नोलॉजी भाई। ठीक है, मैं मारुति की गाड़ियों को ना बड़ा वो समझता था कि, और है कहीं ना कहीं अगर इन गाड़ियों में कमी है ना तो सिर्फ मेरे को बिल्ड क्वालिटी की लगती है। गाड़ियों में वजन कम है, गाड़ी इसलिए माइलेज देती है। ठीक है, अब देख लो ढाई हज़ार आर पी एम पे अस्सी पिचासी की स्पीड पे,
हम्म
तीन हज़ार आर पी एम और सौ, चार हज़ार आर पी एम और एक सौ बीस, और चार हज़ार आर पी एम पे भाई कौन से देश की गाड़ी आपको माइलेज देगी सौ, तीन हज़ार आर पी एम, सौ पे भी ये माइलेज ज़्यादा नहीं देती होगी, सौ पे भी
ना सौ पे इतना इफेक्ट नहीं आता, सौ से क्रॉस कर दोगे तब मारेगी, सौ के बाद तो ये लगा दो कि कुछ और ही हो जाता है इसका।
<laughs> फिर नेगेटिव में जाने लगती है।
हाँ, फिर नेगेटिव हो
अस्सी से नब्बे की रेंज होती है। देखो अगर मेन आपको बेसिकली माइलेज निकालनी है, और दो हज़ार आर पी एम पे अगर मैं आऊँ तो स्पीड आ जाती है इसकी सत्तर की। सत्तर पे ऐसा लगता है कि भाई तुम चल भी रहे हो <laughs> या नहीं, चल बड़ी स्लो रहती है सत्तर पे। ठीक है, अब आ जाता हूँ इस गाड़ी की जो परफॉर्मेंस मेरे को लगी। ठीक है, जो मेरे को इस गाड़ी के अंदर कमी पेशी लगी, कमी मैंने आपको बता दिया, सिर्फ स्टेयरिंग का मेरे को लगा, और पांच की जगह इस गाड़ी के अंदर होने थे भाई छह गियर, जो बात है। इंजन मारुति की मोस्ट गाड़ियों में यही आता है, सेम आता है पंद्रह सौ वाला, चाहे इसकी बात करूँ, चाहे सियाज की बात करूँ, चाहे जो है वो आती है इनकी ग्रैंड विटारा उसकी बात करूँ, सेम इंजन आता है। दूसरी कमी मेरे को इस गाड़ी के अंदर क्या लगी यार, ड्राइविंग डायनामिक्स में मेरे को कुछ ज़्यादा मतलब कभी, हाँ यूँ है कि अगर इसका टायर के मोटाई है जो है दो सौ पंद्रह की जगह दो सौ पच्चीस या दो सौ पैंतीस होती है तो गाड़ी की जो बैलेंसिंग है ना वो और बेटर हो सकती थी। बाकी स्टेयरिंग के अलावा मेरे को इस गाड़ी में कोई कंसर्न नहीं लगा, बस ये जो है ना इसकी आदत मेरे को नहीं है, ये ऐसे ही जाती रहेगी, लेफ्ट में कर दी ऐसे ही जाती रहेगी।
हम्म
स्टेयरिंग हमेशा संभाल के रखना पड़ता है इसका, ऐसे हाथ टिका के रखना पड़ेगा।
पॉजिटिव अगर इस गाड़ी की मैं अगर ड्राइविंग की बात करूँ, सस्पेंशन भाई बहुत प्यारा है, ठीक है, बहुत उम्दा। और गाड़ी के इंटीरियर से भी मेरे को कुछ खास परेशानी नहीं है, ठीक है। मैं सिर्फ इस लोगों को देखूँ ना तो मेरे को ये गाड़ी खराब लगेगी, लेकिन अगर इसकी जगह टोयोटा भी हो ना तो इस गाड़ी में मैं थोड़ा पॉजिटिव इफेक्ट्स आ सकते हैं। हॉर्न थोड़ा दबा दबा नहीं लगता, ऐसा ही है, लाउड है,
ऐसा ही अलाउड है। ये चेंज करवाना है,
करवाना पड़ेगा भाई। हॉर्न आप यहाँ दबा रहे हो, हॉर्न का जो इफेक्ट है वो पंजे के ऊपर आता है, पंजा वाइब्रेट करता है हॉर्न दबाओ तो।
बॉडी से टच हो रहा होगा कहीं।
और पांचवा गियर मारा। क्लच भाई बहुत प्यारा है, ठीक है, गाड़ी के अंदर आवाज़ नहीं। माइलेज की बात करूँ तो पेट्रोल गाड़ी है भाई, और तुम क्या एक्सपेक्ट करोगे, पेट्रोल की गाड़ी भी अगर आपको पंद्रह के ऊपर ऊपर माइलेज दे रही है, ठीक है। तो यही थी भाई maruti suzuki की brezza, लेनी हो ले लो। सेगमेंट में गाड़ियाँ बहुत सारी है, मैं पर्सनली जो हूँ डीजल गाड़ियों का फ़ैन हूँ, बट पेट्रोल के ऊपर जाओ अगर सिर्फ माइलेज आपको चाहिए तो इस गाड़ी के ऊपर आप जा सकते हो, ठीक है। ग्राउंड क्लियरेंस का गाड़ी में कोई इशू नहीं है, ये कच्चा पक्का है ना, यहाँ से मैं कहीं से भी कुदा सकता हूँ इसको, कहीं से भी उतार के कहीं से भी चढ़ा सकता हूँ, डर नहीं है इस गाड़ी के अंदर। लो, और तीसरे गियर में थी ये, तीसरे गियर में कुदाया है। ओ बेटे,
Cool car.
Cool car man. <laughs> Last में वीडियो के एंड में सरप्राइज दे दिया इस गाड़ी ने। स्टॉल नहीं हुई, बंद नहीं हुई, उठ गई ये। एक हजार से नीचे इसका आर पी एम चला गया था, बिना वाइब्रेशन के गाड़ी उठ गई। ठीक भाई, सही है, good purchase bro, nice nice car, cool car.
Thank you bro.
<laughs> ठीक है, ओनर सहमत है। मैं भी यार मतलब मारुति की ये मैं कह सकता हूँ पहली गाड़ी है जो मेरे को पसंद आई है, और ना मारुति की मेरे को एक एस क्रॉस एस क्रॉस पसंद थी, और मेरे को मारुति की गाड़ी ही नहीं पसंद थी। ये जो है ना मारुति, मेरे लिए मारुति की तरफ पर्सपेक्टिव इस गाड़ी ने मेरा चेंज कर दिया है। अगर आपको इस गाड़ी का एक्सपीरियंस चाहिए चलाने का तो शोरूम में जाओ, गाड़ी चलाओ, गाड़ी चला के देखो। बाकी आशा करता हूँ इस वीडियो ने भी कहीं ना कहीं आपकी मदद करी हो। खैर यही थी कुछ आज की वीडियो, आशा करता हूँ आपको अच्छी लगी। ऐसी वीडियोस आपके लिए लाता रहूँगा। तब तक के लिए क्या करना है हर वीडियो में बताता हूँ, ठीक है। कोई भी भाई अपने ओनरशिप एक्सपीरियंस शेयर करना चाहे, कोई भी भाई ड्रैग रेस में इंटरेस्टेड हो, कोई भी भाई रिव्यू में इंटरेस्टेड हो, मैसेज ज़रूर कर लेना। मेल आईडी डालता हूँ, इंस्टा की आईडी डालता हूँ, जाके फॉलो ज़रूर कर लेना। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।